हेलो एवरीवन, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और आज जो डिश मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली वो बहुत ही क्विक और बहुत ही झटपट बन के तैयार होने वाली है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो आइए चलते हैं किचन में। यहाँ मैं आप लोग के साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो है SABUDANE KA PARATHA, जिसे हम हरी चटनी और दही के साथ सर्व करेंगे। और यकीन मानिए खाने में इतनी स्वादिष्ट लगेगी, आप लोग बनाकर देखिएगा। तो चलिए चलते हैं बनाने की प्रोसेस की तरफ। यहाँ मैंने एक कटोरी साबूदाना लिया है। साबूदाना ये मीडियम साइज वाली, एक इससे बड़ी भी आती है और एक इससे छोटी भी आती है। मैंने बड़ी साइज वाली ली है और माप से देखा जाए तो 200 ग्राम। यहाँ मैंने गैस जला दिया है और पैन चढ़ा दिया है। पैन हल्का सा गर्म हो जाए तो हम इसमें साबूदाना डालेंगे इसे भूनने के लिए। और ध्यान दीजिएगा, जो हमें भूनना है ना, वो हमें भून के इसका कलर चेंज नहीं करना है, हमें हल्का सा बस गर्म करना है। गर्म इसीलिए करेंगे क्योंकि जब हम इसे पीसेंगे ना तो ये साबूदाना गर्म करने से सॉफ्ट हो जाती है और जब पीसेंगे तो अच्छे से पीसेगी। तो कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है, डार्क नहीं भूनना है, हमें हल्का सा बस सौते करना है। ये साबूदाना हो गई है, हमने इसे अलग से प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया है और मैं यहाँ मिक्सी जार ले रही हूँ। जब तक ये ठंडा होगा साबूदाना तब तक चटपटी चटनी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने धनिया लिया है, मिर्ची ली है, सेंधा नमक लिया है जो हम फास्ट में खाते हैं, एक पिंच मैंने जीरा लिया है। और यहाँ मैं पानी नहीं डाल रही हूँ चटनी पीसने के लिए, मैं दही यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने 2 टेबल स्पून दही लिया है इतनी सी चटनी में। आप अगर ज़्यादा बना रहे हो तो आप दही की मात्रा बढ़ा सकते हो। और यकीन मानिए ये दही वाली चटनी खाने में इतनी अच्छी लगेगी ना, आप एक बार खाएंगे ना तो आप बार बार दही वाली चटनी ही खाएंगे। तो यहाँ जो हमारी चटनी है वो भी तैयार हो गई है। तो चटनी को हम साइड में रख देते हैं। और जो हमारा साबूदाना है वो ठंडा हो गया है, तो इसे हम एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करेंगे पीसने के लिए। तो ये मैं यहाँ पे साबूदाना को ट्रांसफ़र कर रही हूँ और फिर इसे अच्छे से महीन पीसूंगी। इसका हम पाउडर बनाएंगे, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, इसे बस हमें सूखा ही पीसना है। तो मैंने बड़े वाले जार में लिया था, अभी मैं छोटे वाले जार में ट्रांसफ़र कर दी थी पीसने के लिए। तो अच्छे से पीस गई है। तो एक बार हम यहाँ पे एक छन्नी लेंगे और छन्नी की मदद से इसे छान लेंगे, ताकि अगर इसमें एक भी दाना रह गया हो साबूदाना का तो वो निकल जाएगा। उसे हम छन्नी की मदद से अलग कर लेंगे। और इससे क्या होगा, जो हमारा पराठा है SABUDANE KA PARATHA, वो हमें बनाने में बहुत ही आसानी होगी, कोई भी झंझट नहीं होगी। तो हमारा पराठा एकदम अच्छे से सॉफ्ट और स्मूथली बन के रेडी होगा। तो ये मैं यहाँ छन्नी और यहाँ पे जो है आटा छान के हो गया है। और इसमें मिलाने के लिए जो मैंने सामग्री ली है, दो उबले आलू, कटी हुई हरी मिर्च और कटा हुआ धनिया। तो जो आलू है वो साबूदाना में हम मिलाएंगे, ये बाइंडिंग का काम करेगा। तो यहाँ मैंने 2 उबले आलू लिए हैं। साबूदाना एक कटोरी साबूदाना के लिए 2 उबले हुए आलू पर्याप्त मात्रा में है। अगर आप साबूदाना का मात्रा बढ़ा रहे हो तो आलू का मात्रा भी बढ़ा लेना। तो यहाँ मैं आलू को कद्दूकस कर रही हूँ।
तो आलू हमारे कद्दूकस हो गए हैं, दोनों आलू हो गए। कद्दूकस इसीलिए वैसे हम ऐसे भी मैश करके डाल सकते हैं, लेकिन फिर क्या हमें पराठा बनाने में दिक्कत आएगी, वो मोटे मोटे चंक्स हो जाएँगे। कद्दूकस करके पतले पतले चंक्स हुए और ये जो कटोरी का माप है जिससे मैंने साबूदाना लिया था, उसी से एक कटोरी आलू लेना है हमें। तो इसे मैं साबूदाना में जो आलू डाल दी हूँ, इसमें हम स्वाद अनुसार हरी मिर्च डालेंगे, धनिया डालेंगे, एक पिंच जीरा डालेंगे और स्वाद अनुसार हम इसमें उपवास का नमक ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसको मैश कर देंगे और इसमें हल्का हल्का पानी डालेंगे, एकदम से गीला नहीं होना चाहिए और एकदम से कड़क भी नहीं करना है। वैसे साबूदाना थोड़ा पानी सोखेगा तो इसमें हमें थोड़ा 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 करके पानी मिलाना है और इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। और ये बनाना बहुत ही सिंपल है और इसकी सबसे अच्छी बात यही है कि हमें इसके लिए पहले से कोई भी तैयारी नहीं करके रखनी है, ये इंस्टेंट बन जाएगी। और जिसे नहीं बनाना आता होगा, जो बिगनर होंगे, वो भी इसे आराम से बना सकते हैं। तो हमारा जो आटा है ये लग चुका है और बन के रेडी हो गया है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप तुरंत आटा, इंस्टेंट आटा सान के SABUDANE KA PARATHA बना सकते हो। और अगर और आपके पास थोड़ा सा टाइम है तो आप पाँच मिनट के लिए छोड़ देना। और अगर टाइट हो गया हो आटा तो हल्का सा फिर से पानी मिला लेना। तो यहाँ हम जो है आटे की लोई बनाएँगे और इसका जो है पराठा बेलेंगे। और पराठा बनाने के लिए जो हमने परथन लिया है वो आप कुट्टू के आटे का यूज कर सकते हो, और नहीं तो भगर आता है, भगर सामा का चावल भी बोलते हैं, कुछ लोग भगर भी बोलते हैं, तो उसका आटा पीस के उसको आप परथन के लिए यूज कर सकते हो, क्योंकि हम फलाहारी उपवास के लिए बना रहे हैं। तो उपवास के लिए हम तो यही आटा यूज़ करते हैं, कुट्टू का आटा, भगर, इसका आटा बना के आप परथन के लिए यूज कर सकते हैं। और आप ये देख रहे हैं कितने अच्छे से और एकदम सॉफ्टली पराठा बन रही है हमारी, इसको बेलने में भी कोई ऐसी दिक्कत नहीं आ रही है। तो ये पराठा बन के रेडी है, इसे हमने तवे पे दिया है। और ये जब लाल चित्ती चित्ती हो जाए तो इसे पलट देंगे और इस पर हम हल्का सा घी लगाएँगे। उपवास में तो घी खाते हैं तो मैं यहाँ घी यूज़ कर रही हूँ। हमारा एक पराठा जब तक बन रहा है यहाँ पे, तब तक हम दूसरा पराठा बन के रेडी करेंगे। और साइड साइड से जो कॉर्नर है वो थोड़ा सा फटेगा, क्योंकि साबूदाना है, अलग आटा है, तो थोड़ा सा आलू है, तो थोड़ा सा तो फटना ही है इसे, तो हल्का हल्का फटेगा। तो जब तक हमारा एक पराठा बन रहा है, हम यहाँ पे दूसरा पराठा बेला, आप देख सकते हैं बहुत मोटा नहीं किया है हमने, एकदम पतला भी नहीं करना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा कड़क हो जाएगा। बट नॉर्मल जैसे हल्का हल्का घी लगा के सेकेंगे, और तेज़ आंच पे भी नहीं सेकना है आपको, हल्का धीमा आंच पे सेकना है। बहुत तेज़ आंच पे सेकेंगे तो पराठा अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो यह हमारा दो पराठा बन के रेडी हो गया है और हम यहाँ पे तीसरा पराठा डाल रहे हैं।
और यहाँ जो पराठा एकदम ही नरम नरम, एकदम मुलायम मुलायम बन के रेडी हो रहा है और बनाने में भी देखिए एकदम आसानी हो रही है। कुछ भी ऐसा नहीं है कि फट रहा हो या ख़राब हो रहा हो या बेलने में दिक्कत आ रही हो, कुछ नहीं। आप लोग अपने घर पे ट्राई करना, बहुत ही अच्छी पराठे बन रहे हैं और बहुत ही अच्छे पराठे बन के रेडी होंगे। तो यहाँ मैंने एक पराठा और बेला है, तो जैसे साइड से कॉर्नर फटा हुआ है, शेप अच्छा नहीं है, तो आप इसे शेप अच्छा करने के लिए किसी भी टिफ़िन या कटोरी की मदद से आप देख रहे हैं गोल गोल आप ऐसा बेल सकते हो। और फिर जो पराठे का शेप है जैसा आपको चाहिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा बन के रेडी होगा। तो उसे भी मैं यहाँ घी लगा के हल्का हल्का सेक लूँगी। और यहाँ मेरे सारे पराठे, साबूदाना के पराठे बन के रेडी हो गए हैं। मैं इसे हरी चटनी और दही के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहें तो रायते के साथ भी खा सकते हैं। देखिए खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही डिलीशियस लगेगा और बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। तो आप लोग प्लीज़ इसे घर पे ट्राई कीजिए और मुझे बताइएगा कि आपके पास साबूदाने के पराठे कैसे बने हैं। और देखिए मैं एक तोड़ के भी दिखा रही हूँ, अंदर से भी एकदम पके हुए हैं और ये हार्ड भी नहीं हुआ है। मैंने वैसे कि कम लगाए हैं, अगर आप घी खाने के शौकीन हो तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें मोटिवेट कीजिए। Bye bye.